जहन जबारत दोस्तों स्वागत करता हूँ आप पर CS वाला चैनल पर 60 डेजी के साथ जहां पर हम फॉस्ट अटेम्ट में पहली अटेम्ट में बोत ग्रूप या सिंगल ग्रूप किस तरह क्लियर करें सबसे पहले आप ये 60 डेज रह गए हैं बस ये 70 दिन रह गए हैं असी द दिन में 12 गंटे का प्लानर दे रहा हूँ आपको पढ़ने का इसके अलावा आपका सोने का खाने का घूमने जाने का इंस्टाग्राम चलाने का सारा टायम मिल रहा है आपको 12 गंटे 24 में से निकालने के बहला आवा आपको और नीद तभी आपको अच्छी बैस आएगी ज आट दिन तक और ये प्लानर अगर 6 दिन भी आपका वैसे चल गया जैसे मैंने बताया है तो 54 देस तक आप यही प्लानर बोलोगे और एंड मुझे जरूर बोलोगे जब आप एक भी दिन इस प्लानर के जाब से चलोगे एक एक चीज ऐसी डाली हुए जो आपकी प्रॉब इटी पास करने के बाद अगर पहले दिन या दूसरे दिन या तीसरे जोथे दिन से आपका एटिट्यूट कुछ इस तरीके का था कि आप बोध गुरूप की खिलासे ले बैटे हैं आपने बोध गुरूप के हर सब्जेक्स से वाकिफ है और आपको पता है कि बोध सीजन का टाइम कम मिलेगा यह बस जा रहा है यह डर पहले ही खतम कर देंगा अगर आपको वो दिन मंगता है अगर आपकी कैपेसिटी इतनी नहीं है कि आप एक से जादा दिन लेंगी अपने रिवीजन के लिए तो आप सिंगल गुरूप में जा सकते हो पर मैं आपको सला यही दूँआ कि अगर आप पहले से डिसाइड कर रखा है बोथ गुरूप तो आपको बोथ गुरूप पर ही जाना जाए अगर आपने पहले से डिसाइड कर रखा था डर की वज़या से कि हमें एक एक गुरूप बाले है हमारी कैपेसिटी उतनी अच्छी नहीं है मैं कि अगर आपका गुरूप वन में 220 मार्क्स भी आते हैं और गुरूप वन तू में 130 मार्क्स आते हैं ऐसपर न्यू स्टेडेजी न्यू स्लिवर्स की बात कर रहा हूं दोस्त तो आपका साड़े 300 मार्क्स बन जाता है कहने को आप गुरूप टू में एक तरीके से फेल हैं मतलब 500 नंबर पूरे नहीं बढ़ फिर भी आप पास माने जाते हैं कि सारे सब्जेक्स को एक साथ लेकर 350 मार्क्स का टार्गेट आपका कम्प्लीट है यह बस स्मॉल टार्गेट है जो हर बच्चे का सपना होता है कि बिजनेस एंटिटी कॉर्परेट एंड फिनेशल मेनेजमेंट कैपिटल मार्केट और सिक्वारिटी कि एक टेक्स लॉएंट तो सबसे पहली बात आपको साथों सब्जेक्स क्या एक दिन में पढ़ने हैं बिलकुल भी निए क्या साथों सब्जेक्स को डेड़ेडर गंट की वेक्टर बिफोर मेकिंग एनी टार्गेट और प्लानर मैं दे रहा हूँ आपको पर आपको इस्टेटिक नहीं करोंगा प्लानर मेरे साथ से चलो ऐसे वाला चलो कि आप अपने दस दिन में जियाई जील करो अगले दस दिन में इंक्रम टेक्स करो बिलकुल भी नहीं आपको जो काम जो कमी जो आपको पता नहीं रहा है कोई या अंदर से आवास तो आ रही है पर सुननी पा रहे हो कि या प्रीवियस येर कुश्चन साथ में लगा कर देखने थे लिखकर देखने थे और एक्जाम के सजिस्टेट आंसर जो चेक करने थे तब ही तो मैं अगर आपके तीन सब्जेक्ट भी फेवरिट मिल गए साथ में से तीन बिटा तीन सब्जेक्ट भी अगर आपके फेवरिट मिल गए तो गैरेंटी बोल रहा हूं ये तीन सब्जेक्ट आपको 60 प्लस जरूर कराएंगे ये तीन सब्जेक्ट आपको 60 प्लस जरूर कराने व हो 48 लिया हो मैं बस तीन सब्जेक्ट बुल रहा हूं मैं चार भी नहीं बोल रहा हूं आपको तीन सब्जेक्ट मुझे पता है हर बच्चे क्यों जाएंगे अगर आपका नुमेरिकल बेस थोड़ा सा भी अच्छा है 11 12 वे अकाउंस आपको थोड़ी से भी मज़ेदार लगत अगर आपका एकनॉमिक कोमर्शियल कैपिटल मार्केट में से कोई तो साथ मैं से तीन सब्जेक्ट एक कॉर्पोरेट फैनेंचिल तभी जब तक आपका नुमेरिकल बेस थोड़ा सभी तगला है जब तक आप पेवरिट सब्जेक्ट ने सारे प्लानर रग दी है आपको मै एक बार पढ़ाया और आपको एक बार में वैसा समझ में आ गया उसने एक क्वेशन पूचा और आपको एक बार में आंसर आ गया वही आपका पेवरिट सब्जेक्ट है जब तक हम खुद को अच्छे से नहीं करेंगे खुद की अच्छे से नहीं करेंगे हम किसी पेपर मे कई पढ़ा होगा और 11-12 को भी कई पढ़ा होगा स्ट्रेंग्ध मीक्नेस अपर्चनिटी थ्रेट यह थ्रेट को अपनी अंदर की स्ट्रेंग्ट से मारेंगे कि आप MCQ सेशन में तगड़े हैं या केस स्टडी और नुमेरिकल टाइप के कोश्चन आपके बैस्ट है मतलब सर MCQ सेशन तभी बैस्ट हो सकता जब बच्चे ने कॉंसेप्ट को डीपली एनिलाइज करा हो विज्वलाइजेशन किया हो चीजों को पढ़ाओ पीचर ने जो एक्जामपल लिए हो वो यहां कनेक्ट हुए हो यहां कनेक्ट हुए हो और दौनों जगे छप गए हो MCQ उसका गलत होई नहीं सकता और MCQ आपके पूरे पेपर में 20 मार्क्स के हरेग में आने क्वार्पोरेट इन फाइनेशल में 100 परसेंट आपका MCQ से लेवाज है 20 परसेंट MCQ नई चीज है डिस्क्रिप्टिव पेपर में 80 परसेंट डिस्क्रिप्टिव कर दिया 20 परसेंट सब्सक्रिप्टिव आपके लिए मज़दा सर उसमें भी तो शायद हमें ऐसा लगता है कि निगेटिव मार्किंग है पीटा निगेटिव से डर होगे तो निगेटिव ही बन जाओगे पॉजिटिव रहो यह सोचो बीस मज़े पंदरा कैसे लेकर आने है मुझे अगर वन बन मार्क के मेरे एंसे क्यों पॉइंट टूफाइब निगेटिव है मेरी तो मैं पंदरा मार्क यससे रहाँगा कि अगर मेरे यहाँ पर सोला एंसे ग्यू भी सई हो गई तो मेरे पंदरा नमबर आते हैं सोला सही क्या से होंगे हमें तो बहला अधर लगता है बीप इस्टडी आपको निखना नहीं आता मैं बोल रहाँ पर बीप स्टडी आपने कॉंसेट को क्लैरिटी से पढ़ाया है यहां गया यहां गया है आपका MCQ गलत नहीं हो ना बहुत छोटा टारे के लिए के लिए कभी नहीं गया बढ़ हाँ टेक्स लॉस को लेकर मैं बोल रहा हूं अगर आपके दमदार हैं मतलब आपने कुश्चन को डारेक्ट बड़ा वाटर था फीचर सा कम्पनी बात बेसिक सा कुश्चन है 11-12 क्लास का मट्स पीचर क्या होते कम्पनी लोगें परफेट्वल सक्षेशन कॉमन सील सेफिरेट लिगल एंटिडी जैसा वुक में लिखा है इसकरना बेटा बहुत जरूरी है तीचर प्लानर बना कर देते हैं बट उसमें मजा तक तक नहीं आता जब तक आप उस प्लानर में ड़लना जाओ या प्लानर आप में ड़लना जाओ मेरी बात यहां तक समझ में आ रही होगी है और तीन केस मतलब यह भी आता है part अपको एक्जाम में 20% का प्योर थियोरी गोश्टन में और नुमेरिकल भी इसकेस केस टैणि नुमेरिकल वेसर इंक्जास अमेरिकल का कोश्टन का इसकेस में नुमेरिकल भी अच्छा है तो का case study एकदम clear हो गया है यह वाद हम पहले ही discuss कर वेटें दोस्ट के object पे 20 परसेंट और subject 80 परसेंट सिर्फ एक पिपर को छोड़ कर जोड़ कर जोड़ कि पूर ऑब्जेक्टिव है यह मत देखना है पुराणय कोर्स वालों को सेंग बहुत बढ़ी है था तीन subject objective और चार पास सब्जेक्ट सब्जेक्टिव थे comparisons करना छोड़ दो comparison का जमाना गया comparison करना है तो खुद का खुद से करो दोस्त ओके तो don't give equal time to each and every subject मैंने बताया था before planner हमें किसी भी subject को each and equal time नहीं देना है कि हमारा favorite subject को हम ज्यादा time देंगे तो एक गुंदर जी भी बोलते हैं हमेशा से कि भाया अपने आप में जिसमें आप माहिर हो talented हो जिसमें quality आपकी ज्यादा है उस चीज को अपने अंदर समालो आप उसी में expert बनोगे पास भी आपक both groups aspirants हैं अगर हम तो हमें करना क्या है अगर हम सब्सक्राइब की बात करें तो do 3 subjects in a day 3 subject एक दिन में करें इस से related हमें दिक्कत है कि हम करें कहां से शुरू सबसे बड़ी दिक्कत है अब शुरू से शुरू करोगा शुरू से शुरू करो या फिर आपने पढ़ते समय अपन बन जाएगी पासिंग होने की कहानी पास होने की बात शुरू हो जाएगी मतलब do 3 subjects revise complete lecture और write down previous year question आपको स्रिफ lecture teacher का देखा lead लगा कर earphone, headphone लगा कर और रग दिया 12 गंटे मेरे इस आपसे तो पढ़ रहे हो पर 12 गंटे हो productive नहीं निकल पारा जैसे ही lecture खतम हो 5-10 नट कर rest माउथ वाश, hand wash करो, face wash करो और तुरंत उसके previous year question लिखने हो शुरू को अगर आप वीडियो देखोगे, date date 2-3-3 गंटे की समझ में नहीं आएगा guarantee बोन रहे हो, 5-10 मिनट का rest लो, उन questions को लिखना शुरू कर तो पढ़कर, समझ कर, revise कर कर उस वीडियो को, अगर उससे related questions है नहीं नहीं तो क्या करें, तो आज का gap दो, उसको revise कर कर रहे हो, क्योंकि अगर teacher ने पढ़ाया और आपने पढ़ाया, वो तभी clear होगा, तब आप पढ़कर उसको अंदर समावाए, तो do previous year questions बहुत जरूरी हो, यह आपकी तैयारी हो रही है, यहां से आप वो जो 12-12 गंट आपके आजाते हैं, अगर आप 0.5 marks की भी तैयारी करें, वो तब ही होगी, जब आप उसके लिक कर देखोगे, MCQs लगा लो, उससे related अगर दिख रहा हुआ, teacher ने आज पूरा chapter कराया, और उसके पूरे MCQs आपके पास अविले हैं, आप MCQs लगा लो, पचास गलत, पचास में 20 सही जा रहा है, 25 सही जा रहा है, अगली बार 25 जरूर करना, पर एक दिन में 3 subjects, अगर आपकी capability है, तो 4 कर लो, 5 मत, day 2 पर आओ, do 4 subjects, do 4 subjects, do 4 subjects, अनि अब alternatively आपको यही प्लान चलाना है, कि 3 subject आज करनें, उनके related questions करनें, फिर 4 subjects करनें, पहले दिन 3, दूसरे दिन 4, ऐस ना, exam related है, exam oriented है, सर यह से तो completely नहीं हो पाएगा course, आज तक किसी का course complete नहीं हो, सच बताना, comment में, मुझे बताना, CSET में कि सब लोग 100% syllabus पूरा करकर आये थे, even आपके number 170 के आसपास हैं, 100% syllabus किया था, दिल से बताना, सच्चाई से, क्या सच में, 12th class में आपको पूरा syllabus क्योंकि paper में choice भी तो आती है, इस positive factor को कहां छोड़ कर जा रहे हैं आप, तो यह planning है, यानि मैं आपकी planning है स्टक बनाई नहीं रहूं, flexible है, पूरी की पूरी planning, पूरी की पूरी planning flexible है, आपकी कैसे सर, कि do three subjects, three favorite subjects, अपने उठालो, जिसमें आपको top करना है, यानि वो मैंने पहले ही चूज करा दी थे, 60-60 माग भाने, next day आपको बोल, अगर सिंगल ग्रूप वाले aspirants है, you are a single group aspirants, single group aspirants आप होंगे ही कब, single group आप aspirants होंगे ही कब, अपने पहले से ही सोच रहा था, मुझे डर लगता है, चीजों से, मेरे से बहुत सारी पढ़ाई नहीं हो सकती, मैं average student, तो आपको यही planning day one, day two, day one, day two, मतलब बस two, three, four subjects की जगा, अगर आप single group में है, तो चार subjects per day करें, ठीक है, या फिर आप दो और दो subjects करें, दोनों planning आप, flexible है total, बस same काम आपको भी करना है, MCQs भी लगाने है, daily basis पर, और previous year questions भी लगाने, MCQs भी लगाने है, और previous year questions भी, बार बार एक बात, अगर यह नहीं किया, सर, previous year questions अगर teacher class में करा रहा है, वही वाले लगाने है, उससे best बात कोई होई नहीं सकती, otherwise आप क्यों, सर, नया syllabus है, पुराने साल वाले question लगाने है, उसमें changes तो नहीं आता, बहुत बड़ा कोई change नहीं है, पिछले तीन attempt के तो को change नहीं होगे, income tax के ठीक है, छोटे-छोटे कंप्रिलों में amendment होगे, answer लिखने में ऐसी दिक्कत नहीं है, practice questions आपके available है, आपके पास module आया है, उसमें questions है, उसको तो नया मानोगे आप, ये काम जरूर करना है, 60 days आपको इसी planning पर चले, इसी planning पर, day one, day two, बिल्कुल भी flexible planning है favorite subject उपर, और कम favorite subject नीचे, 60 plus उपर, 40, 45, 48, और ये जब तक नहीं करोगे, मैं सच बता रहा हूँ, pass होने की ववस्ता नहीं है, ऐसा नहीं है, 50 याले pass नहीं होते हैं, हर subject नो 50 लाने वाले, उनका कोई favorite subject नहीं होता, पर फिर भी pass हो जाते हैं, उनकी भी planning ऐसी रहते हैं कि questions per day लिखना थोगी, छोटी-छोटी बाते हैं, और करनी है, प्लानर आपके सामने आगया, जो भी आप 6 दिन में पढ़ो, यानि मंडे से, सेटर्डे तक अगर आप पढ़ रहे हो, तो हो सकता है, कोई बच्चा मंडे से ना पढ़ कर, कुज़डे से पढ़ रहा है, वेंडे जो जो आपने पढ़ा है, अपने सब्जेक्ट में, जो फेवरिट, नॉन फेवरिट, डे वन, डे टू, जो भी आपने पढ़ा है, उसका संडे को रिवीजन रखो बेटा जरूर ही है, में भी और अधर दिन ले सकते हैं, पर 6 दिन बाद एक पर एक कुमुलेटिव रिवी संडे को संडे को स्टॉप लिया है, उस दिन कोई वीडियो ना देखे, तब तक ना देखो जब तक जरूरत ना हो, अगर कोई टॉपिक पूरी तरह आप से समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि आप ही का पढ़ा, आप ही पढ़ रहे हैं दो बारा समझ में तो आना लाजमी ह आना ही चाहिए वो, बट इस तिल नहीं आ रहा है, तो आप उसके लिए करेंगे क्या, आप उसके लिए संडे को पूरा खुद से इनलाइस करो, और चाहो तो अस टॉपिक की वीडियो देखो, और फिर कोश्चन लिए, संडे को भी आप कोशिश करें, कि प्लीज दू एक से 100 मांस इसलिए करना, तीन गंटे आप अपने पेपर को देना, और आज से नो गंटे अपने रिविजन को देना, बीच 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 पे गैप लेकर, अगर प्रौपर ली रिवीजन करोगे, फिर पेपर करोगे मजा नहीं आएगा, पूरा पेपर करोगे, रिविजन क किस तरह होगा हमारे पास सब अवेलेबल को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि डाऊंट गेट प्रस्टेट यंद आप इन चीजों से प्रस्टेट हो जाते हैं जब आप पढ़ाई करते कैसे कोर्स कंप्लीट होगा नहीं करने की जरूरत नहीं आपको पास कराने की गरिंटी मेरी है इवन रेंक तक आ जाएगी सर ऐसा तो बहुत बड़ा ओवर कंपिटेंस हो जाया कि हम कोर्स कंप्लीट ना करके बैटा चॉइस भी आती है कोश्चन में और रेंक वालों के भी कोई है नहीं साथ सो में से साथ सो नंबर आते हैं उनके भ पूरी तरह clarity से बढ़ो और बता रहा हो छे दिन के बाद आपको जरूर मेरी याद आएगी थिंकी बोलने जरूर आओ पासिमांग परसेंटेज पर बिल्कुल भी आपको दिमांग नहीं दोलार ना क्योंकि आपको प्रसप्सेंटेज पर आप से फ्रेंटेज необходимо गवडा लाने की बात नहीं करेंगी अगर आपके कोई ऐसे टॉपिक है जो समझ से ही परें पीचर में पूरा पढ़ा दिया और आप आधे पॉन घंटे का दोल रहे हैं तो यह बात पॉजिटिव दिमाग में लेकर जाओ क्यार यही थोड़ी न पूछेगा 100 मांक्स का एक्जाम में सो में से सो नंबर का यही पूछेगा क्या आपके एक्जाम में क्या आप सोचाओ पेपर इदबार नहीं दूँगा अगले अटर्ण में शिफ्ट हो जा रहा हूं ऐसी निगेटिव बातों से आपको दूर रहना है नहीं रहे तो रिजल्ट आपके सामने है आपको आकड़े दराते हैं पर उस आकड़ों में आपको आना है रिजल्ट अगर आट परसेंट जाता है तो वो सो में से आथवे बच्चे आप होने चाहिए बस मेरा यह नुमान है मेरी यह चाहते अंदर की मैं यह चाहता हूं दोट थिंक आउट जी आइवाद रीडिंग कॉम्पनी लौ मनला यह ने बात रिज़ी को सोचते जीए ठीक अपड़ने के इसके इसके लिए मनले रिखा हुआ माना मुश्किल है माना है मुश्किल की पर नामुम्किन नहीं बना दो चार पास दिन में यह attitude आपका जनलेट हो जाएगा दिरे दिरे कि आप यह पढ़ो तो बस यहीं पर इस्टा करो पूरा focus के यहीं करपड़ कर दो वो फोड़ा सा मुश्किल है फोड़ा ज्यादा भी मु होता हूं और मम्मी थोड़ी सी याद आती है मतलब थोड़ी सी पर पूरी तरह उनको याद करने का मतलब आप वहां पर अटेंटिब नहीं है कंसर्टेशन बूस करते हैं तो मेजर प्रॉप्लम से एक्जाम एप्रोच यहां पूरा एंसी की हुआ करता था ठीक है दूसरी कोर्स इस्ट्रक्चर भी बहुत अलग तो इस्ट्रक्चर आप समझते हो मतलब बहुत नेरो कोस्त है यहां पर वाइडर एक पांसेट्स को ब्रीफ में पढ़ने की जरूरत है वाँ डारेक्ट कॉश्चन पढ़ना होते हैं पासिंग परसेंटेज हमेशा से CSET में ज्यादा जो की यह सिंगल बोज गुरूब का आपका अपना अनलिस एब या मैं नहीं बोलूगा कि आप सिंगल दे रहे थे बोज पे चले जाओ बोज दे रहे थे सिंगल शुरू से एटिट्व था सारे सब्जेक्ट से वाग्यों सारे सब्जेक्ट की ग्लासिस कर रहा गी है अब यह स्टुडेंट के सामने चोटी प्रोब्लम आती हो यह स्टुडेंट प्रोब्लम एंट पर्सेप्शन यह जरूर लेकर चलाओ में पॉइंट लोग समझ आया पर याद नहीं हो जिस समय लोग पढ़ रहे थे ऐसा लगर था कंपनी के डिरेक्टरी हम ऐसा फील करकर शा रहे थे टीचरπ हम भी पढ़ रहे हैं बट कभी लिखा लेकर आपको आप на अच्छे लेखा के बात कैसे पता गरें आप आप नहीं लेखा के नहीं लिखत लाइगात है और रह गई हैं सरहां पैले से Path disorder रह गहीं हैं तो आधर उनको अब यहए Чूड़ में अब exemption लेओ तो continue करो complete करो but otherwise अब YouTube पर जाएए one shot देखिए और आपके channel पर बहुत सारी चीजें available होती ही जा रही है class complete करकर previous year question teacher करा रहा तो उसके साथ साथ आप करो बड़ करना जरूरी है नहीं करोगे तो बहुत बड़ी मजबूरी है ठीक है अपना फेवरिट टॉपिक चेक ICI फेवरिट टॉपिक पहली बता चुका हूँ ICSI फेवरिट टॉपिक अपना जो फेवरिट टॉपिक हमें जो समाझ में आया है उससे previous year question बनते है नहीं एक बार जरूर देख लाकर बनते हैं तो बात बन जाएगी और आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता सर इतनी सारी बातें आपने बता हैं इससे positive माहौल तो बन गया है पर सच में हम executive pass हो जाएंगे हमारे अंदर डर रहता है तो बटा एक दंगल movie की छोटी सी line एक गाने की कि कर दिखाने का मौका जब दी किसमत देती है गिन के तैयारी के दिन तुझको मौलत देती है ठीक है तो कर दिखाने का मौका इस बार मौका दे रही है किसमत आपको और गिन के तैयारी के दिन भी दे रही है तो आप ऐसा 100% करेंगे next topic पर बात करता हूँ मैं आपसे old and new अगर आपका नुमेरिकल बेश थोड़ा सा भी अच्छा है मैं बहुत अच्छा नहीं कर रहा हूँ थोड़ा सा भी अगर अच्छा है तो आप इनको फेवरिट बना लो और डिस्क्रिप्टिव वाले 5 सब्जेट में 40, 45, 50, 55, आपके में MCQs नहीं है उधर इसलिए इसलिए टार्विट कम रखा ये वाले 60 प्लस पर लियाओ उसमें आपका corporate and management accounting है financial management, strategic management है और आपका income tax और GST है ठीक है next point की बात करता हूँ छोटी छोटी बात है और रहे गई है हमारी thank you so much ठीक है जिद कर कुछ आज करने की जब तक ये बात आपके attitude मन में नहीं आएगा ये planner fail हो जाए ठीक है चलिए इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में जहिंद जहबारत, love you to love you, be happy all day